तो उनके उत्थान के लिए और इस स्कूल का बनाने का मेन मुख्य उद्देश्य था। और यहाँ पे एक चूरू ज़िले की एकमात्र स्कूल है जिसमें एक रुपया भी फीस का लगता नहीं था और दलित समाज के लिए एक शिक्षा का मंदिर हुआ करता था, जो आज पिछले 2000 शायद 2012 से ये स्कूल बंद पड़ा है।
साइड रोड देख पा रहे हो, आज सामने रोड है और रोड के जस्ट नज़दीक आठ है बात जगह है जटा हॉस्पिटल बनना हो। और नमस्कार दर्शकों, मैं हूं KRP, थे देख रहे हो KRP RAJASTHAN। दर्शकों, सरदारशहर विधानसभा क्षेत्र में एक मुद्दो बन रहा है, मुद्दो है बापा सेवा सदन स्कूल ने लेके। एस सी एस टी समाज चाहे कि बापा सेवा सदन स्कूल की जगह जमीन है, भी जमीन पर बनने वाला हॉस्पिटल को नाम बाबा साहब या फिर दलित वर्ग का जगह मसीह है बा को नाम दियो जावे। और अनिल शर्मा यानी हमारा विधायक सरदारशहर का अनिल शर्मा भी हॉस्पिटल को नाम जिला हॉस्पिटल भंवरलाल जी का नाम हूँ बनावा है। तो आज आप भी मुद्दे ने ले गए बापा सेवा सदन स्कूल दिखाना मैंने आप लोगों ने आया हाँ। पहला तो आप बातचीत करा बापा सेवा सदन स्कूल के बारे में, भी स्कूल के अंदर मौजूद में खड़ा हाँ। स्कूल को जो आप देख सका मुख्य द्वार इस साइड है और सामने को द्वार इस साइड है। तो अब आप स्कूल के एकदम बीच में खड़ा हाँ और अठे थाने पहला चारों तरफ कैमरामैन अनुरोध करूंगा कि ये स्कूल ने दिखाने की कोशिश करें। अठे भी छात्रावास भी होया करता और चूरू जिले को एकमात्र इस स्कूल है जठे फ्री की शिक्षा और खाने की सुविधा और रहने की सुविधा मिलती ही। दलित वर्ग एससी वर्ग का जितना भी बच्चा है जका अठे पढ़ता और अठे भी रहा करता। तो आ स्कूल के अंदर फिलहाल मैं मौजूद हाँ और अठे गिनानी भी बोल सका पा गिनानी और एक बिना पुराने समय को पंप है बिना वो भी बोल सका वो मौजूद है। और जठे हॉस्पिटल बनने की बात है वो भी आप लोगों ने दिखावांगा, वो भी पास में मौजूद है। तो फिलहाल मैं खड़ा हाँ बापा सेवा सदन स्कूल के अंदर और एक भाई साहब है अटका है, तो आओ आप बातचीत करने की कोशिश करांगा के मुद्दो है और के पर लड़ाई लड़ाई जारी है। भाई साहब वो बातचीत करांगा। नमस्कार, क्या नाम है भाई साहब आप?
नमस्कार, मेरा नाम गुरु धानका है और मैं यहीं वार्ड 18 का निवासी हूँ।
18 के निवासी हो आप। तो एक बापा सेवा सदन स्कूल के बारे में सुनना मारी है कि दानदाता जमीन आ है जो कि दान में दी गई है 50 बीघा जमीन के बारे में। अब फिलहाल में माहौल हो रहा है, के पर माहौल देखने मिल रहा है?
बिल्कुल थारे द्वारा सही सुनो गयो है, क्योंकि 50 बीघा ज़मीन टोटल ही और अठे की आज ज़मीन कुछ लोग जाट समाज के, जाट समाज को अलॉट कर दी गई और कुछ ज-, मतलब ऐसे इस ज़मीन का पहले से कुछ मतलब लफड़ा है पुराना। और यहाँ पे जो ये ज़मीन इस, इस संस्था का बापा सेवा सदन बनाने का मुख्य उद्देश्य यही था कि जो आसपास में यहाँ पे दलित समाज के लोग रहते थे, दबी और नीची जाति के लोग रहते थे, तो उनके उत्थान के लिए और इस स्कूल का बनाने का मेन मुख्य उद्देश्य था। और यहाँ पे एक चूरू ज़िले की एकमात्र स्कूल है जिसमें एक रुपया भी फीस का लगता नहीं था और दलित समाज के लिए एक शिक्षा का मंदिर हुआ करता था, जो आज पिछले 2000 शायद 2012 से ये स्कूल बंद पड़ा है और इसके जस्ट पीछे ही एक पंप हाउस बना हुआ था, वो पंप हाउस आज एक विशाल गिनानी का रूप ले चुका है।
एक इफ़ सुनने में आ रही है कि दान दाता दान में दी गई ज़मीन, या भी ज़मीन मौजूद है या फिर गिनानी वाली या फिर हॉस्पिटल बना हुआ?
नहीं, पूरी स्कूल थी ये और मेरे सुनने में जहाँ तक मेरे मैंने बुज़ुर्गों से इसकी जानकारी लेने के जानकारी लेने का प्रयास किया तो मेरे को यही जानकारी मिल पाई कि जो यहाँ पे कुछ मेघवाल समाज की ज़मीन हुआ करती थी, यहाँ पे आसपास जो ये कुएँ वाली जगह है, यहाँ पे लोगों के घर हुआ करते थे, जो झोंपड़ियाँ थी पुराने टाइम में, पक्के मकान तो थे नहीं, तो वो उनके साथ में यहाँ के जो बापा सेवा सेवा, सेवा सदन के जो करता धरता थे, इस संगठन के जो प्रमुख अध्यक्ष थे और इनकी कमेटी थी, इन्होंने आपस में समझौता कर दिया कि भाई आप आसपास के कहीं दूसरी जगह पे शिफ्ट हो जाओ ताकि ये ज़मीन है जो आप ही के बच्चों के भविष्य को सुधारने के लिए काम आ जाए। इस पर्पज़ से इस ज़मीन के साथ जो मेघवाल समाज के लोगों ने भी यहाँ पे ज़मीन छोड़ी है, काफ़ी समाज के जो लोगों के पर्सनल यहाँ पे ये ज़मीन थी, उन्होंने बापा सेवा सदन का जो सपना है वो ज़मीनी स्तर पर साकार हो, इसके लिए अपने घरों के भी आहुति दी है उन्होंने।
अच्छा, कितने बीघा ज़मीन की बात कर रहे हो?
टोटल ये उनचास बीघा और कुछ बिस्वा ये पूरी ज़मीन थी, जिसमें से तेरह बीघा कुछ जाट समाज को अलॉट कर दी गई है, या मतलब कुछ लोगों के कहने में ये भी आ रहा है कि शायद जाट समाज ने कब्जा कर लिया, बट पूरी सच्चाई से मैं अभी वाकिफ़ नहीं हूँ।
अच्छा, आपकी लगभग उम्र कितनी होनी चाहिए?
मेरी उम्र छब्बीस साल है।
छब्बीस साल है। आप ये स्कूल में चलता हुआ देख कोई देख तो याद है कि जब स्कूल चालू है, सुचारू रूप से चालू है?
बिल्कुल, मैं इसको मैंने आ, मैंने इसको चलता हुआ भी देखा है और पहली और दूसरी क्लास की मैंने शिक्षा है वो इसी विद्यालय से मैंने ग्रहण की है। यहाँ पे मैंने बचपन में जैसे होता है ना अपन स्कूल जाना सीखते हैं, वो स्कूल जाना मैंने इसी स्कूल से सीखा है।
तो आज स्कूल बंद पड़ी है, बचपन की स्कूल बंद पड़ी है, क्या लाग रहे हो अपन?
दिल रोता है अंदर से और ज़मीर मरा हुआ सा फील होता है, क्योंकि आज मतलब इसके सामने से गुजरते हैं और इसको देखते हैं, बट इसके लिए कुछ कर नहीं पाते और ना यहाँ के स्थानीय विधायक है या स्थानीय नेता है वो उनके द्वारा कोई उचित प्रयास किया जा रहा है, तो एक दिल में दर्द सा होता है कि जो दलित समाज का एक शिक्षा का मंदिर था वो आज बंद पड़ा है और धीरे धीरे यहाँ के जो भवन भवन की हालत है वो जर्जर होते जा रहे हैं।
अच्छा, अनिल शर्मा विधायक जी ने एक इल्ज़ाम भी आरोप लगाया जा रहा है कि कुछ भू माफिया ज़मीन ने दाव रखी है, कि सत्य है या पचास बीघा ज़मीन मौजूद में है?
अब अनिल शर्मा ने पता नहीं किस संकेत की ओर इशारा किया है, बट इस ज़मीन में जो उनचास बीघा ज़मीन है इसमें जो जाट समाज को ज़मीन अलॉट की हुई है उसके अलावा तो इसके चारों तरफ बाउंड्री है। अब बाउंड्री लांग के तो कोई कब्जा नहीं कर सकता, वो बाउंड्री आज भी आप देख सकते हो धरातल पे वो बाउंड्री मौजूद है और लोग जो सीमा दायरा है इस बापा सेवा सदन की ज़मीन का उससे बाहर है आज भी। यहाँ के स्थानीय लोगों के द्वारा कोई कब्जा नहीं किया गया है, बाकी जाट समाज को तेरह या शायद चौदह बीघा ज़मीन अलॉट जरूर की हुई है।
चलो, बहुत बहुत धन्यवाद। तो दर्शकों, अब आपको दिखाते हैं जो हैंडपंप है वो जिसे गिनानी का रूप लिया गया है और एक वो जहाँ पे हॉस्पिटल बनना है वो दिखाने की कोशिश करेंगे। दर्शकों, बापा सेवा सदन के बाद में अब मैं फ़िलहाल पहुँच चुके हैं गिनानी। मोहल्लावासी गिनानी की काफ़ी सही सही करने की काफ़ी मांग कर रहे हैं कि गिनानी है और मोहल्लेवासी परेशान भी है। बा गिनानी को रूप आज मैं दिखाना आया हाँ। आ गिनानी साइड देख पा रहे हो, वो चेम्बर बनाए है और पुराना पुराने समय की आप बात करा तो वो पंप भी टाइम होया करतो और आज देख पा रहे हो थे पूरो को पूरो मैदान पानी हूँ लबालब है और गंदगी अठे नावड़े को नहीं। तो भी साहब बापा चला आप लोगों ने दिखावा इस साइड को नज़ारो दिखाने की कोशिश करो कैमरामैन। पूरो को पूरो जो ग्राउंड है जो गिनानी को रूप ले रखो है। बी टाइम की अगर आप बात करा तो आका कहने को मतलब है कि बी टाइम में बच्चा ने खेलने के लिए अठे मैदान यानी ग्राउंड होया करतो और आज गिनानी को रूप ले रखे। इस साइड को नज़ारो कैमरामैन दिखाने की कोशिश करे। इसको कैमरामैन से अनुरोध करूँगा इस साइड को पूरो को पूरो जो विजुअल दिखाने की कोशिश करे। गिनानी थे लोग देख पा रहे हो और पास में नज़दीक घर भी थे लोग देख पा रहे हो। ये मोहल्ले का लोग पतो को नहीं क्या रहा है, पर गिनानी देखने के बाद और मैं अठ पहुँचा हाँ तो दस मिनट खड़ो रहना भी हमारे लिए बहुत कठिन काम है। तो ए लोग काफ़ी समय अठ रह रहे हैं लोगों को लोग यह भी उम्मीद कर रहे हैं कि कभी न कभी गिनानी को समाधान कोई न कोई करे है। तो वो भी आरोप ई मोहल्ले का क्षेत्र का लोग लगा रहे हैं कि गिनानी को कोई न कोई समाधान करे। और बी तरफ़ की आप बात करा तो बी तरफ़ जगह अनिल शर्मा हॉस्पिटल बनाने की बात कर रहे हैं तो वो बी तरफ़ है हॉस्पिटल है, वो भी आप लोगों ने दिखाने की कोशिश करांगा। तो दर्शकों अटकी आप जानकारी और लेने की कोशिश करांगा। भाई है अटको निजी व्यक्ति है, अटका लोग है जगह वहाँ पर बातचीत करांगा। गुरु धान का अपना सागा है वहाँ पर बातचीत करने की कोशिश करांगा। वो के मुद्दो है के गिनानी कदू गिनानी है और के वो पंप और के पूरी की पूरी जानकारी भाई साहब लेने की कोशिश करांगा। नमस्कार भाई साहब, एक गिनानी के बारे में अपन आप लोग मने बताओ कितना वर्षों देख रहे हो?
नमस्कार। अभी आपने देखा जैसा कि छोटा सा एक पंप हाउस था यहाँ पे, और ये जो पूरी जगह जहाँ पे आज कचरा कीचड़ है और ये गंदा कचरा आपको नज़र आ रहा है, ये बच्चों के यहाँ पे आसपास के स्थानीय लोगों के लिए खेलने का मैदान हुआ करता था, जहाँ पे लोग तरह तरह के गेम खेलते थे और अपने जो व्यायाम की एक्सरसाइज की प्रक्रिया करते थे। और जो ये पंप हाउस आपने पहले दिखाया था वीडियो के अंदर, वो पंप हाउस एक छोटा सा पंप हाउस था। आज मतलब गिनानी का दायरा इतना सा था। इस गिनानी के दायरे ने आज विशाल विस्तार करते हुए और इस पूरी बापा सेवा सदन के खाली पड़े मैदान को निगल लिया है। आप ये धरातल पे देख सकते हो। और लगभग मुझे जहाँ तक जानकारी है 2003 के बाद में ये स्थितियाँ बनी हुई है। ये गिनानी 2003 में मेरे को सुनने में बुजुर्गों से पता चला कि 2003 के बाद ये गिनानी बनी। और लगभग जैसे जैसे स्कूल बंद हुआ तो गिनानी का ऊपर भी इसका भी बारिश के मौसम में बुरा हाल रहता है। और बापा सेवा सदन स्कूल बंद होने के बाद में जो गिनानी का विस्तार है वो तेज़ी से बढ़ा है और वो बढ़ता हुआ विस्तार है वो आप देख भी सकते हैं।
अच्छा, बापा सेवा सदन और गिनानी को मुद्दो आखिर इतो उजागर क्यों हो रहा है? बापा सेवा सदन और साइड में है और गिनानी की तरफ़ है, तो एक को दोनों ने सागे मिला के मुद्दो क्यों उठ रहा है?
सा, साथ में मिलाने का मुद्दा मतलब यही है कि जो मतलब बापा सेवा सदन स्कूल है उसी ज़मीन पर ये गिनानी है।
उसकी ज़मीन पर है।
और दूसरी बात यहाँ के प्राथमिकता को देखा जाए तो लोगों के स्वास्थ्य को अगर आप यहाँ के स्थानीय नेता या यहाँ स्थानीय लोग स्वास्थ्य को ज़्यादा सुधार करना चाहते हैं तो पहले इस गिनानी को हटाकर यहाँ के जो लोग हैं उन्हें राहत दें, क्योंकि ये जो अलग अलग तरीके की बीमारियाँ यहाँ पे आए दिन लोगों में फैलती रहती है और लोगों की जीवन लीलाएँ हैं वो आए दिन इस गिनानी के कचरे की वजह से और यहाँ के दूषित वातावरण के वजह से लोगों की जीवन लीलाएँ लगातार समाप्त होती जा रही हैं।
लगभग आप गिनानी की बात करो तो 20 साल की बता रहे हो 2003 के बाद में। हाँ। तो 20 साल में कई नेता आया है, अपने क्षेत्र का लोग नेता खन गए या फिर अनिल शर्मा ही टारगेट किया जा रही है?
टारगेट कोई अनिल शर्मा का नहीं है या किसी और नेता का नहीं है। हमारा टारगेट सिर्फ और सिर्फ इतना है कि हमारा जिस प्रकार हमें आए चुनाव में रबड़ की गोलियां दी जाती है, वो रबड़ की गोलियां यहाँ के स्थानीय नेता देना बंद करें और कम से कम इस आगामी विधानसभा चुनाव से पहले हमें इस गिनानी का सॉल्यूशन चाहिए। अदरवाइज हम इस मोहल्ले में किसी भी नेता को, चाहे वो किसी भी पार्टी से हो, किसी को हम घुसने नहीं देंगे। ये हमारी प्रमुख मांग है कि यहाँ की जो गिनानी है वो सबसे पहले गिनानी हटे, उसके बाद में नंबर दो पे स्कूल की बात हो, नंबर तीन पे हॉस्पिटल की बात हो।
चलो बहुत बहुत धन्यवाद। कहने का मतलब है दर्शकों, पहलो काम बापा सेवा सदन स्कूल की ज़मीन पर जकी गिनानी है इन हटाई जावे, मोहल्ले के अंदर है। और बी के बाद में हॉस्पिटल जब बन रहा है तो हॉस्पिटल में पहला काम है अटका लोग चाहे है कि अटा गिनानी हटे, बी के बाद में हॉस्पिटल शुरू करें और हॉस्पिटल पर यानी बापा सेवा सदन स्कूल की ज़मीन पर हॉस्पिटल बनाए, बी कारण हूँ जकी ज़मीन एस सी एस टी की बता रहा है तो बी ज़मीन पर बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को नाम दियो जावे। वही मुद्दो है इस क्षेत्र को। अब आप आप लोगों ने दिखावा कि हॉस्पिटल बनने वाली जकी जगह है बा कौन सी है, बा भी पूरी दिखाने की कोशिश करांगा। अब आप चला हॉस्पिटल बनने वाली जगह पर। तो दर्शकों बापा सेवा सदन स्कूल और गिनानी दिखाने के बाद में मैं पहुंच चुका हाँ जठे हॉस्पिटल बनने वालो भी जगह पर। आई साइड रोड देख पा रहे हो, आ सामने रोड है और रोड के जस्ट नज़दीक आठ बाद जगह है जठे हॉस्पिटल बननो हो और मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत जकी को हॉस्पिटल को शिलान्यास करने बटे आना हो। आ मौजूद जगह है भी जगह पर मैं मौजूद खड़ा हाँ। इस साइड को नज़ारा दिखा दे कैमरामैन। इस साइड पचास बीघा ग्राउंड बापा सेवा सदन स्कूल की ज़मीन को ग्राउंड आप देख पा रहे हो, चारों तरफ को नज़ारो, पूरो को पूरो ग्राउंड खाली है और अठ वो हॉस्पिटल बननो हो और नज़ारो इस साइड को है और इस साइड कन्या महाविद्यालय बन रही है मौजूद में आप देख पा रहे हो। तो वो है नज़ारो। अभी फिर अलग अलग प्रकार हूँ मुद्दा बनाया जा रहा है कि मुद्दा सही है या गलत है वो कमेंट में थे लोग भी बताओ। बा पूरी हकीकत ज़मीनी हकीकत में दिखाने की कोशिश आप लोग तक करी। हाँ और वीडियो थाने किसी को लगे बढ़िया लगे लाइक करो कमेंट करो। मिला दोस्तों एक इससे धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।